हेलो एवरीवन तो आज हम बनाने वाले हैं ये super tasty and delicious honey cake जिसे बनाना तो बहुत आसान है, लेकिन टेस्ट में ये बहुत लाजवाब लगते हैं।
तो ये
डिलीशियस हनी केक बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक बाउल में लेना है 50 ग्राम्स ऑफ़ कर्ड यानी दही, फिर उसमें ऐड करेंगे कप से आधा कप ऑयल ऑयल ध्यान रखना कि फ्लेवरलेस हो, फिर इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम्स ऑफ़ शुगर।
उसी तो
अच्छे से हम इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे तब तक जब तक कि जो कर्ड है ना अच्छी तरह से मिक्स होके एक स्मूथ सी कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। और ध्यान रखना कि आप मिक्सिंग जो है वो एक ही डायरेक्शन में जैसे मैंने वीडियो में बताया है वैसे ही करें।
आप और
यहाँ पर अभी ना ये अच्छे से मिक्स होने के बाद मैंने ना इसमें आधा चम्मच वनीला एसेंस ऐड किया था। एक्चुअली में मुझे ना ये तीनों चीज़ों के साथ फ़र्स्ट वाले पार्ट में जब मैंने मिक्स किया ना तभी ऐड करना था बट मैं भूल गई थी तो आप चारों चीज़ों को एक साथ में डालकर मिक्स कर लेना तो आपको अच्छा पड़ेगा। अभी सारे जो भी वेट इंग्रेडिएंट्स थे ना हमने मिक्स कर लिया, अब बारी आती है सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स की। तो यहाँ पर मैंने मैदा ऐड किया है आधा कप आधा कप सूजी ऐड किया है, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा। अभी इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। और एक चीज़, मैंने ना मैदा और जो भी सूजी वगैरह थी ना सबको ना पहले से ही छान लिया था, तो इसलिए मुझे यहाँ पर छन्नी रखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब भी वही करना, वरना अगर बैटर में लम्स रहेगा ना तो वो प्रॉपरली आपका जो केक है वो नहीं बन पाएगा। फिर अभी अच्छे से मिक्स करने के बाद मुझे जो इसके थिकनेस है ना वो थिक लगी, तो थोड़ा रिबन लाइक कंसिस्टेंसी में इसे हमें लाना है, तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके ना इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और आपको मैं कंसिस्टेंसी बताऊँगी आपको कैसी मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर सारा मैंने मतलब जितना भी मुझे नीड लगी पानी ऐड किया और कुछ इस टाइप में कंसिस्टेंसी आपको मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर आप फिर से इसकी जो कंसिस्टेंसी, इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्मूथ और रिबन लाइक कंसिस्टेंसी हो चुकी है, मतलब हमारा केक तो परफेक्ट बनने वाला है। तो अभी इसे हम ढककर 15 मिनट्स के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि जो सूजी है वो थोड़ी सी फूले, ताकि हमारा केक जो है वो अच्छा बन सके। अब हनी केक बनाने के लिए आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि आप जो टिन है जिसमें आप केक को बेक करने वाले हो स्क्वायर या रेक्टेंगल ही ले। तो अच्छे से मैंने ना स्क्वायर टिन लेकर उसे ऑयल से ग्रीस कर लिया और फिर ये जो बैटर हमने 15 मिनट्स रेस्ट पर रखा था ना उसे हम इसमें ऐड कर देंगे अच्छी तरह से। अब देखो आप चाहे तो इसे अवन में बेक कर सकते हो, बट जो सिंपल मेथड है जो सभी के पास होगा मैंने वो मेथड आपको इस वीडियो में बताया है ताकि सबके लिए हेल्पफुल रहे। तो मैंने इस केक को कढ़ाई में बेक किया था हाफ एन आवर के लिए, मतलब स्लो मीडियम फ्लेम पर आपको चेक करते रहना है केक को।
तो तो यहाँ पर
केक तो बन रहा है, तब तक हम रेडी कर लेते हैं हनी वाला सिरप। तो इसके लिए ना सबसे पहले एक पैन में हम लेंगे आधा कप पानी, आधा कप चीनी। अच्छे से दोनों चीज़ों को हमें ना मिक्स कर लेना है तब तक जब तक कि चीनी अच्छी तरह से इसमें डिज़ोल्व ना हो जाए। अब हमारा मेन इंग्रेडिएंट आता है हनी। तो इसमें मैंने ना दो चम्मच हनी ऐड किया था। अच्छे से आपको सारी चीज़ों को मिक्स करना है, ज़्यादा मत ऐड करना क्योंकि हनी ऑलरेडी स्वीट होता है, तो आपको जितनी भी स्वीटनेस पसंद है केक में उसके अकॉर्डिंग ही आप इस टेस्ट को मैनेज करना।
तो चीनी
तो कुछ इस तरह से हम शुगर सिरप जो है वो हनी वाला सिरप इस बार रेडी करेंगे तो उसे साइड पे रख के अभी जो ऊपर हम कोट करने वाले हैं ना, उसके लिए यहाँ पर मैंने ना मिक्स्ड फ्रूट का जैम लिया है। तो अब यहाँ पर भी मैंने तो मिक्स्ड फ्रूट का जैम लिया है जो कि बेस्ट लगता है इस केक में, बट अगर आप चाहे तो स्ट्रॉबेरी या जो भी जैम आपको पसंद है ना, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग उससे यूज़ कर सकते हैं।
तो अच्छे से
हम पैन में जैम को ऐड करने के बाद इसे मेल्ट होने देंगे तब तक जब तक कुछ इस तरह की ना वाटर लाइक लिक्विड कंसिस्टेंसी ना आ जाए।
इस
काम को आपको ना स्लो फ्लेम पर ही करना है। तो यहाँ पर ही अच्छे से मेल्ट हुआ तो इसमें मैंने एक चम्मच ना हनी ऐड कर दिया। अच्छे से मिक्स करेंगे, इसे साइड पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक केक को चेक कर लेंगे कि वो प्रॉपरली कुक हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर हमारा बेस्ट एंड प्रॉपर केक जो है वो रेडी हो गया है, क्योंकि हमारी टूथपिक जो है क्लीन निकल आई है। तो अच्छे से अभी ना इस केक को हम डीमोल्ड कर लेंगे, एकदम परफेक्टली निकल जाता है क्योंकि हमने ऑयल से इसे ग्रीस किया था। आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी लग रहा है ये केक और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होगा, बट इसके टेस्ट को हम और ज़्यादा एनहेंस करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम ये फोक लेंगे, कांटा वाला चम्मच जिससे हम नूडल खाते हैं।
तो इस
इस चम्मच से अब हम इस तरह से ना होल्स करेंगे केक में कुछ इस टाइप में, ताकि जो हमने हनी का सिरप रेडी किया है ना उससे हमें इसे सोक करना है। तो अच्छी तरह से जब इसमें हम होल्स करेंगे ना तो अच्छे से जो सिरप है वो अंदर तक केक के जाएगा, तो उसका टेस्ट जो है वो बहुत यमी लगेगा। पर जो हमने हनी का सिरप रेडी किया था ना वो ठंडा हो चुका है, तो अब हम उसे ना केक में अच्छे से ऐड करेंगे, कुछ इस तरह से सोक करेंगे। तो ये शुगर सिरप ही है एक तरह का जो हम नॉर्मली केक में डालते हैं, बट यहाँ पर ये हनी केक है ना तो इसीलिए हमने इसमें हनी ऐड किया था। बहुत टेस्टी लगता है केक, आप इसे ज़रूर ट्राई करना।
अच्छे से
हर एक कोने कोने तक सोक करने के बाद केक को अब हमने जो जैम हनी रेडी किया था ना उससे हम इसके केक के ऊपर ही कुछ इस तरह से ऐड करके ना पूरा फैला देंगे। तो मतलब ये ऊपर एक गार्निश डेकोरेशन की तरह हम कर रहे हैं। दोनों का टेस्ट एक साथ मिलकर केक एंड जैम का बहुत टेस्टी लगता है।
और एक
चीज़ मैं आज आपको बताना चाहती हूँ कि मैं जो भी लॉन्ग वीडियोस में रेसिपीज शेयर करती हूँ ना उसमें मेरी यही कोशिश रहती है कि सब लोग उसे घर पर आसानी से बना सके। मतलब उसके लिए आपको ये ज़रूरी नहीं है कि आप कोई प्रोफेशनल बेकर होना चाहिए तो ही आप केक बना सकते हो।
तो ये
ये रेसिपीज़ मैं स्पेशली इसलिए लेकर आती हूँ ना कि इसे कोई भी बनाए और घर पर टेस्टी से ना केक्स को एंजॉय कर सके।
तो
यहाँ पर अच्छे से मैंने ना केक के ऊपर हनी जैम का जो मिक्सचर है वो लगा दिया। अब ना इसके ऊपर हम इसे गार्निश करेंगे डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल के बुरादे से। ये भी इंग्रेडिएंट बहुत मेन है, जो अगर आप हनी केक को अगर सर्च करोगे ना तो इससे ही जो लुक है ना वो ज़्यादा उसका आता है हनी केक के ऊपर। और साथ में आप जब इसे खाओगे जो नारियल का हल्का हल्का टेस्ट आता है ना वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
तो
यहाँ पर कोकोनट से गार्निश करने के बाद हमारा हनी केक वैसे तो रेडी है, बट अगर आपको इसके टेस्ट को और ज़्यादा इंजॉय करना है थोड़ा इसे सेट होने के लिए एक दो घंटे के लिए रख देना।
सेट
होने के बाद आप देखोगे जो कोकोनट है अंदर एकदम एब्जॉर्ब हो चुका है, तो उससे कोई मतलब नहीं है। आपको खाना है तो नारियल का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा लगेगा इस केक में। फिर कुछ इस टाइप में हम ना इसके रेक्टेंगल छोटे छोटे पीसेस, मतलब आप जितना भी बड़ा केक बनाओगे उसके अकॉर्डिंग आप शेप्स को कट करना। तो यहाँ पर मैंने ना एट पीसेस इसमें कट किए थे।
तो यहाँ
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो टेक्सचर है और जो भी हमने इस पर जैम लिया है सब कुछ इस पर परफेक्ट है।
तो जो जो मैंने आपको टिप्स बताई है, अगर आप उसके अकॉर्डिंग इस केक को बनाओगे ना, केक यकीन मानो बहुत डिलीशियस बनेगा और आप इसे खाओगे ना तो हमेशा आपका दिल चाहेगा कि आप इस केक को घर पर ही बनाओ।
तो
आई होप आज की ये tasty and delicious honey cake की रेसिपी आपको पसंद आई होगी।
इस रेसिपी
को ज़रूर ट्राई करना, बिल्कुल भी आप रिग्रेट नहीं करोगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी केक घर पर आसानी से बन जाता है।
तो
जब आप इस रेसिपी को ट्राई करोगे तो मुझे बताना आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।
ना।
मुझसे तो सब्र नहीं हो रहा, मैं तो चली इस केक को खाने, तो चलो बाय।